क्या शराब माफिया इस्लामपुर थाना से क्रॉस करते हैं तो क्या उनको भनक नहीं लगती है? पुलिस को अगर कुछ करना है तो उसको सिर्फ हेलमेट पकड़ना है। पुलिस आती है और ट्रक से पैसा मांगती है, लेकिन ट्रक ड्राइवर पैसा नहीं देते हैं या फिर कम देने की बात करते हैं, तो उस दौरान पुलिस और ड्राइवर के बीच बकझक हो जाती है और बकझक के दौरान पुलिस और ट्रक ड्राइवर के बीच झड़प हो गई। झड़प हो गई तो जिस गांव के समीप ट्रक को पकड़ा गया था उसी गांव के आठ दस लोग आते हैं और पुलिस पे पथराव कर देते हैं। उस दौरान देखिए, इस्लामपुर में तमाम प्रकार के माफिया हैं, बालू माफिया हैं, शराब माफिया हैं, शिक्षक माफिया हैं और भी बहुत प्रकार के माफिया हैं। सर्वप्रथम सभी को नमस्कार, मैं Amit Chaurasiya और आप देख रहे हैं Nalanda dastak. आज जो मैं खबर बताने जा रहा हूं वो बालू माफिया से जुड़ा हुआ है। जी हां, आप सही सुन रहे हैं। इस्लामपुर में कई ऐसे इलाके हैं जहां से अवैध बालू की उगाही होती है, ये आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं और अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो हम बता रहे हैं आपको। इस्लामपुर के बहुत ऐसे क्षेत्र हैं, इस्लामपुर विधानसभा क्षेत्र के, जैसे कि इस्लामपुर थाना अंतर्गत भी और खुदागंज थाना अंतर्गत भी बालू का अवैध उगाही होता है। ये आपको अगर नहीं पता है तो हम आपको बता रहे हैं। और आप कुछ लोगों को बहुत अच्छे से पता है कि बालू का उगाही होता है और उसके जो ड्राइवर होते हैं वो पुलिस की मिली भगत से बालू का अवैध निकासी करते हैं। ये हो गया मामला बालू माफिया का। दरअसल कल रात में क्या हुई है वो मैं आपको बताता हूँ। एक बजे रात की घटना है। इस्लामपुर के ही एक कस्बे से बालू का जो डैम्प होता है वहाँ से ट्रक में से बालू का उगाही हो रहा था। ट्रक में से बालू जा रहा था, अब कहाँ जा रहा था हमको नहीं पता है। हालांकि बालू पटना की ओर ही जाती है। अब सोचने वाली बात यहाँ पे यह है कि कोई भी बालू लेकर के जाएगा, कोई भी शराब लेकर के जाएगा तो सिर्फ एक रास्ता है। पटना जाने के लिए सिर्फ एक रास्ता है कि थाना क्रॉस करके ही कोई भी गाड़ी इस्लामपुर से पटना जाएगी, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। अगर है तो वहाँ से ट्रक नहीं गुजर सकती, अगर थाना क्रॉस करती है तो ट्रक नहीं गुजर सकती। अगर पटना जाना है ट्रक को तो कल क्या हुआ जो मैं आपको बताता हूँ। प्रत्येक दिन के भांति कल भी ट्रक से बालू जा रहा था। पुलिस क्या करती है नहीं करती है वो आपको पता है, और नहीं पता तो हम बताते हैं। ट्रक वालों से पैसा वसूलती है, शराब माफिया से पैसा वसूलती है। जीता जागता उदाहरण है, मेरे चैनल पे बहुत सारे ऐसे तमाम वीडियो आपको मिल जाएंगे जहां पे दिन के उजाले में शराब बन रहा है, लेकिन उस भट्टी को ध्वस्त करने में पुलिस नाकाम है। इससे साफ जाहिर होता है कि वहाँ के जो शराब माफिया हैं उनसे पुलिस को कुछ रकम जाती होगी। यही मामला ही है कि वहाँ के जो शराब माफिया हैं वो फल फूल रहे हैं। कल जो मैटर हुआ वो मैं आपको बताता हूँ। कल मैटर ये हुआ कि ट्रक से बालू उगाही हो रहा होगा, हो रहा होगा क्या हो रहा था, और इस्लामपुर थाना के कुछ कर्मी वहाँ पे जाते हैं, ट्रक को रुकवाते हैं। अब चेक कर रहे होते हैं या फिर उनसे पैसा मांग रहे होते हैं तो हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन हुआ ये कि उसी दौरान पुलिस और ट्रक ड्राइवर के बीच झड़प हो गई। झड़प हो गई तो जिस गांव के समीप ट्रक को पकड़ा गया था उसी गांव के आठ दस लोग आते हैं और पुलिस पे पथराव कर देते हैं। उस दौरान कुछ पुलिस कर्मी उस दौरान कुछ पुलिसकर्मी जख्मी भी होते हैं। जख्मी पुलिसकर्मी थाना आते हैं। सिर्फ पुलिसकर्मी ही जख्मी नहीं होते हैं, उस दौरान पुलिस का जो वाहन होता है उसको भी क्षतिग्रस्त कर दिया जाता है। ये जानकारी तो इस्लामपुर थाना के ही दारोगा रमाकांत राम हमको बताए हैं, अपने मन से हम नहीं बता रहे हैं। रमाकांत राम आगे बताते हैं कि हम लोग ट्रक को पकड़ने के लिए गए थे, अवैध बालू का उगाही हो रहा था, लेकिन हमारे सूत्र बताते हैं, जो हमारे करीबी सूत्र हैं, जो हमारे निकटतम सूत्र हैं, वो बताते हैं कि प्रत्येक दिन के भांति कल रात को एक बजे के आसपास पुलिस आती है और ट्रक से पैसा मांगती है, लेकिन ट्रक ड्राइवर पैसा नहीं देते हैं या फिर कम देने की बात करते हैं, तो उस दौरान पुलिस और ड्राइवर के बीच बकझक हो जाती है और बकझक के दौरान उसी गांव के ट्रक ड्राइवर होते हैं, तो गांव के ही कुछ उनके परिवार के सदस्य आते हैं और पुलिस टीम पे हमला कर देते हैं। और हमला करना बिल्कुल गलत बात है। अगर आप पुलिस टीम पे हमला कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप कानून को हाथ में ले रहे हैं। हालांकि इस मैटर में चार लोगों की गिरफ्तारी हुई है, ये जानकारी भी रमाकांत राम ही दिए हैं। इस जो घटना कल घटित हुआ है रात को एक बजे, इस दौरान चार लोगों की गिरफ्तारी हुई है। अब चार लोगों की गिरफ्तारी हुई है, इस खबर पे आगे क्या अपडेट आएगी वो तो बताएंगे ही, लेकिन उसके साथ साथ हम आपको ये भी बता दें कि घटनास्थल पर खुदागंज थाना और इस्लामपुर थाना के भी जवान गए थे। उस दौरान पुलिस टीम पे हमला की गई और हमला में कुछ जवान जख्मी भी हुए हैं और इस्लामपुर थाना का जो गाड़ी होता है, जो सरकारी वाहन होता है, उसको भी क्षतिग्रस्त किया गया। यहाँ पे सवाल उठता है कि प्रत्येक दिन दर्जनों की संख्या में ट्रक जाती है, इस्लामपुर थाना से होते हुए जाती है, तो वो अवैध निकासी कैसे हो रहा है? क्या पुलिस को भनक नहीं लगती है? क्या शराब माफिया इस्लामपुर थाना से क्रॉस करते हैं तो क्या उनको भनक नहीं लगती है? पुलिस को अगर कुछ करना है तो उसको सिर्फ हेलमेट पकड़ना है, ना तो उससे दारू माफिया पकड़ा रहे हैं और ना ही उससे बालू माफिया पकड़ा रहे हैं, और शिक्षक माफिया का तो छोड़ ही दीजिए। एक बजे रात में जो घटित हुआ है इसके ऊपर आप क्या सोचना चाहते, क्या कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। क्या पुलिस पे जो हमला हुई है वो जायज़ है, और अगर जायज़ है तो फिर बालू माफिया इतना फल फूल कैसे रहे हैं, शराब माफिया फिर इतना फल फूल कैसे रहे हैं? इस खबर पर हम आपको आगे भी अपडेट देते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Nalanda dastak. धन्यवाद।